हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। तो आज के इस वीडियोस में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Class 8 का साइंस। आ, ये जो आप जो देख रहे हैं ये आपका जो है सिलेबस है। क्या है सिलेबस है first term के एग्ज़ाम के लिए। आप लोगों का जो first term exam होने वाला है 10 मई को, उसके लिए साइंस का सिलेबस आपके बिल्कुल सामने है। देखिए हम लोगों ने 10 मॉडल सेट भी हम लोगों को प्रैक्टिस करवा चुके हैं आप लोगों का, ठीक है। और वो मॉडल सेट जो है आप लोगों को प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा। इसके अलावा सेट 10 तक, सेट 10 तक आप लोगों का मॉडल सेट बताया गया है। इसके अलावा सेट 11 में आपका ये कोशिका हो चुका है, सेट 12 में आपका धातु अधातु, सेट 13 में आपका सूक्ष्मजीव, सेट 14 में विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव। तो आज का जो हम लोग देखेंगे वो सेट नंबर 15 होगा, है ना, यानी 15 सेट होगा। इसमें हम लोग बात करेंगे kishoravastha ki oor, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ठीक है। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहला सवाल क्या है। देखिए सवाल में आपसे कह रहा है किशोरावस्था की उम्र क्या होती है। जो किशोर अवस्था होता है उसका उम्र आपको बताना है। तो किशोर अवस्था का जो उम्र होता है वो होता है 11 से 19 वर्ष, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा, कितने उम्र तक को शैशव अवस्था कहा जाता है, यानी कि शैशव अवस्था। शैशव से आप लोगों को शिशु याद रखना है। तो शिशु कितना, जिस शिशु हम लोग किसको बोलते हैं, जो बच्चा जन्म लेता है यानी 0 वर्ष का होता है, तो 0 वर्ष से लेकर के 5 वर्ष तक के बच्चों को शैशवावस्था कहा जाता है, ठीक है। यौन आरंभ की उम्र क्या होती है? तो यौन आरंभ की जो उम्र होती है जिसमें यौन आरंभ होता है वो होता है 10 से 12 वर्ष की आयु में, ठीक है। तो 10 से 12 वर्ष की आयु में क्या होता है, यौन आरंभ होता है। अगला सवाल है हमारा, इनमें से कौन सा परिवर्तन यौन आरंभ के दौरान नहीं होता है? शरीर की लंबाई हो गया, गौण लैंगिक गुण विकास, एडम्स एप्पल, रजोनिवृत्ति, ठीक है। इनमें से कौन सा परिवर्तन यौन आरंभ के दौरान नहीं होता है? रजोनिवृत्ति, ठीक है। तो रजोनिवृत्ति जो है वो नहीं होता है, ये फीमेल में होता है, महिलाओं में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, ऋतुस्राव लगभग कितने दिनों के अंतराल पर होता है? तो ऋतुस्राव जो होता है लड़कियों को, महिलाओं को, तो वो होता है आपका 28 से 30 दिन के अंतराल पे होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, स्त्रियों में होने वाले मासिक स्राव की सामान्य अवधि क्या है? तो स्त्रियों में होने वाले जो मासिक स्राव होता है उसका सामान्य अवधि 28 दिन पे होता है, ठीक है। यह 28 दिन पे रिसाइकल होता है, 28 दिन का चक्र इसका चलते रहता है। नेक्स्ट है हमारा, मनुष्य की कोशिका को केंद्रक में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो मनुष्य की कोशिकाओं के गुणसूत्र में 23 जोड़े जो है आपका जो है गुणसूत्र पाए जाते हैं। यानी अगर आपको पूछ ले गुणसूत्र की टोटल संख्या कितनी है तो 46 बताना है। मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या कितनी है? 46 है। लेकिन अगर जोड़ा में बात करेगा तो आपको 23 जोड़ा का आंसर देना है, ठीक है। अगला सवाल है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा आहार किशोर के लिए सर्वोत्तम होता है? तो रोटी, दाल और सब्जी। कौन सा आहार? रोटी, दाल और सब्जी। ये सवाल आपका बार बार मॉडल सेट में आ रहा था, तो ये सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
वृषण एवं अंडाशय द्वारा स्रावित हार्मोन क्या कहलाता है? तो वृषण एवं अंडाशय द्वारा स्रावित हार्मोन कहलाता है लैंगिक हार्मोन। कौन सा हार्मोन? लैंगिक हार्मोन। ये भी आपका मॉडल सेट में आपको देखने को मिला था। यदि आप लोगों ने मॉडल सेट नहीं देखा है ना तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। यदि आप हमारे Telegram चैनल, WhatsApp ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको सभी का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा, लड़कों के गले में उभरा हुआ भाग क्या कहलाता है? ठीक है, तो एडम्स एप्पल, एडम्स एप्पल या फिर कंठमणि। तो ये वाला सवाल भी काफ़ी बार आपका जो है रिपीट हो चुका है मॉडल सेट में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। अगला सवाल है हमारा, यौना प्रारंभ के साथ ही प्रोस हार्मोन स्रावित होता है, उसे क्या कहते हैं? यानी पुरुषों में जो हार्मोन स्रावित होता है यौना आरंभ के दौरान, उसे हम लोग टेस्टोस्टेरोन कहते हैं, ठीक है। निम्न में से कौन सा गुणसूत्र शिशु लिंग का निर्धारण करता है? तो कौन सा गुणसूत्र करेगा? एक्स वाई, ठीक है। निम्न में से कौन सा गुणसूत्र शिशु लिंग का निर्धारण करेगा? तो एक्स वाई करेगा। अगला सवाल है हमारा, निम्न में से कौन नर हार्मोन कहलाता है? तो नर हार्मोन होता है हमारा टेस्टोस्टेरोन, है ना, टेस्टोस्टेरोन। तो ये जो नर होता है यानी पुरुष में पाया जाता है, और एस्ट्रोजन जो है वो महिलाओं में पाया जाता है, ठीक है। जैसे कि अगला सवाल आप देख पा रहे हैं, निम्न में से कौन सा मादा हार्मोन है, यानी फीमेल में कौन सा हार्मोन पाया जाता है? तो एस्ट्रोजन, ठीक है। याद रखेंगे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, इंसुलिन की कमी के कारण क्या हो जाता है? तो इंसुलिन एक तरह का हार्मोन होता है। जब हमारे शरीर में इंसुलिन की कमी हो जाएगी तो हमें मधुमेह नामक रोग हो जाएगा, जिसको हम लोग शुगर की बीमारी भी कहते हैं। कौन सा बीमारी? शुगर की बीमारी। तो इंसुलिन की कमी के कारण होता है, ठीक है। तो ये अग्नाशय के द्वारा जो है उत्पन्न होता है। अगला सवाल है हमारा, किशोरावस्था में लड़कों के उभरे हुए स्वर यंत्र का क्या नाम है? तो उसको हम लोग कंठमणि कहते हैं या एडम्स एप्पल कहते हैं, ठीक है। तो ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला सवाल है हमारा, जन्म लेने वाले शिशु की लिंग निर्धारण के लिए जिम्मेदार कोशिकाओं की संरचना को क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग गुणसूत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? गुणसूत्र कहते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, और शेयर कर दीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को दबाकर और घंटी के आइकन को दबाना ना भूलें, ठीक है। इससे होगा यह कि जब भी हम आपके लिए कोई वीडियोस बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाएगा। साथ ही साथ आप हमारे डिस्क्रिप्शन को चेक कीजिए, वहाँ पर आपको Telegram का लिंक, ठीक है, WhatsApp ग्रुप का लिंक, ये सब मिल जाएगा। आप जिसे ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। Thank you.